दोस्तों आज मैं आप सबसे डिस्कस करूँगे 81 सिरीज में मुलांक 3 और भाक्या 5 के बारे में कैसे होते हैं लोग इनका क्या पच्छाल की ट्रेश्ट होता है इनके लिए क्या सही है और किन चीजों को अबवाईट करना चाहिए कौन सा color लगए है, कौन सा color अलगए है, कौन सा day लगए है, कौन सा number लगए है, कौन सा number अलगए है, इंस सब video पर च Jesus हência करूँ की, तो जुरे रहे हैं नमस्कार दोस्तों, जैक देब, मैं समितल अपनी आए सिंग, फिर से वेलकम करती हूं अपनी चैनल को फिर और नमबर थ्री, ये किनका मुलांग होता है, तो जिनका भी डेट ओबर्थ है, 3, 12, 21, 30, उनका मुलांग हो गया 3, और डेट ओबर्थ, मन्थ एंड इयर को काल्कुलेट करके, हम सम टूटल करते हैं, और उसे वन डिजिट पे लाते हैं, जब वन डिजिट पे नमबर आता है, तो उनका भाग्यांक हो गया नमबर फाइव, नमबर थ्री जाना जाता है, नॉललेज के लिए, विस्ट्न के लिए, Srpt yap ke alit और और नमबर फाइव, जाना जाता है, बुद्धी के लिए, तो कह सकते हैं, कि ऐसे परसन, ब्लेश्ट परसन होते हैं, जिनका नमबर थ्री वाले नॉलेजबल तो होते ही हैं इन्हें ग्यान की भूप होती हैं और साथ में बुद्ध देव हैं तो उन्हें कहां ले जा सकते हैं बहुत बहुत knowledgeable person हो गई दोस्तो front इस58 मिनमबर थृए है तो यह planning बहुत ज्यादा करेंगे एक साथ 10 planning कर लritis और 10 सम्च आगे की planning करते हैं गर एक साथ बहुत ज्यादा planning करेंगे एक साथ सारे काम कर स्टार्ट करेंगे तो वो successful नहीं हो पाएगा तो दोस्तो इसलिए इनको कहा जाता है कि गुड श्टार्टर एंड बैड फिनिशर दोस्तो इनके एक अलगी पर्शनालिटी होती है कहीं भी चले जाए इनकी कॉमुनिकेशन इसकिल इतनी अच्छी होती है कि लोग इनसे कन्वेंस हो जाते है इनकी एक अलग भचान होती है यह बहुत फ्रेंडली नेचर भी होती है इनके बहुत सारे दोस्त होते है और बहुत टॉकेटिव भी होते है कॉमुनिकेशन इसकिल बहुत अच्छी होती है दोस्तो इनकी सबसे बड़ी कमी है कि नमबर फाइव है साथ में तो यह लेजिनेस सो करते है अगर यह फोकस हो जाए किसी एक चीज़ पे अपने नॉलेज को यूज करके तो बहुत बहुत आगे जा सकते है दोस्तो यह ऐसे लोग होते हैं कि किसी भी चीज़ को अगर ठान लिया तो करके ही दम लेते हैं भले ही इन्हें बार बार गिरना करें यह उठते हैं खरे होते हैं फिर करते हैं जब तक यह कर नहीं लेते हैं तब तक यह छोड़ते नहीं हैं और गिर के जब संभलते हैं तो यह चमकते हैं बहुत आगे जाते हैं यह शाइन करते हैं दोस्तों ये किसी भी चेतर में चले जाएं इनकी एक अलग ही पहचान होती है ये एक अच्छे डॉक्टर हो सकते हैं अच्छे कॉमुनिकेटर हो सकते हैं ये अच्छे काउंसलर हो सकते हैं आप मेडिया में चले जाएं बहुत-बहुत बलेसिंग है आपके लिए दोस्तों क् आपकी communication skill बहुत बढ़िया है आप creative portion भी है तो creativity से related कोई भी work करते हैं बहुत आगे जाएंगे दोस्तो बस आपको avoid करना है luxury item से related work पारलर से related work भी करते हैं तो आप successful नहीं होंगे और करल साइंस में भी जाएंगे बहुत-बहुत blessings है आपके लिए दोस्तो आप education के छेतर में जाना चाहते हैं बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए आप education के लिए अपरोड जाना चाहते हैं business करना चाहते हैं या फिर job के लिए जाना चाहते हैं बहुत-बहुत blessings है दोस्तो आपके लिए जो लगी कलर है वो है green, yellow and light color आपके लिए जो unlucky day है वो है Friday तो Friday को कोई भी काम स्टार्ट ना करें दोस्तो आपके लिए जो helpful tips है वो है कि आप Wednesday को गनेश ची की पूजा करें और Thursday को पीली चीजों का दान करें अगर आपके लाइफ में किसी तर की परशानी आ रही है तो according to numerology अगर आप मेरे बातों से रेजोनेट कर पा रहे हैं तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो को लाइक कर दीजे तो खिर मैं मिलती हूं नए नाउलेज के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद टेक केर चैनल को देए